जैसियाराम भगजनों कमेंट आया है कि हम कुनसी सेवा करें, हम किस तरह से सेवा करें, कि हमें सहज भक्ती उप्राप्त हो तो प्यारे भक्तों आप ध्यान से सुनें, हम आपको वह तरीका बताते हैं, जो बहुत ही सहज है और आसान भी है भगजवान के गुणों का गुणगान करना चाहिए, लीला रूप नाम का ध्यान करना चाहिए और धार्मेक बातें सुननी चाहिए, और अगर आपको धार्मेक्ता की अध्यात्म की बातें सुनानी आती हैं, तो आपको सुनाना चाहिए धार्मिक गरंतों को पुष्टकों को पढ़ना चाहिए और पढ़ना भी चाहिए भगवान के बारे में अगर आपको पूछना है और लोग जानते हैं तो पूछना चाहिए और आप जानते हैं तो उनको बताना भी चाहिए और प्राणी मात्र की तनमन धन से अपनी छमता के अनुसार सेवा करना चाहिए यह ध्यान में रखते हुए कि यह सब परमात्मा सरूप है तन से सेवा करें तो यह मन में भाव होना चाहिए कि मैं इस सहीर से परमात्मा की सेवा कर रहा हूँ मन से भी यह भाब पिरकट हो कि मैं परमात्मा की सेवा में अपना मन अरपन कर रहा हूँ और बेसाहरा को धन देते समय भी यह मन में भाब होना चाहिए कि मेरा धन परमात्मा की सेवा में लग रहा है और प्यारे सज्जिनों आप यह भी समझें जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ वो ऐसी बात बताने जा रहा हूँ जो एक गुप्त है आप चाहते हैं कि हम हर वस्तू में हर जगह उस परमात्मा को देखें तो आप हर प्राणी मात्र को चाहे कोई आपको जानता है या नहीं जानता है आप सब को मन से नमस्कार करें या प्रणाम करें या राम राम करें जो भी आप उनको बोलना चाहते हैं आप उनको मन से जो है नमस्कार प्रणाम राम राम जैसी या राम जो भी बोलना चाहते हैं जरूर बोलें सामने बाले कोई पता चलेगा और किसी को सुनाई भी नहीं देगा और आपके अंदर ऐसी भक्ति अपने आप समाइथ हो जाएगी जैसा आपने कभी सोचा भी इसको हम गुप्त ज्ञान भी कह सकते हैं जो किसी को दिखाई भी नहीं देगा और आपकी भक्ती में वो पूर्ण तया समर्पित हो जाएगा तो प्रेमी सजनो आप किसी को भी जीव जन्तू को पसू पक्चियों को जिसको भी देखें ऐसा भाव अपने अंदर पैदा करें कि यह सब संसार में जितना भी प्राणी मातर है जो भी कुछ है सब परमात्मा की सश्टी में सब परमात्मा में है तो आप सब में उस परमात्म को देखें और सब को मनी मन नमस्कार करें और ऐसा भाव जब आप अपने मन में बनाएंगे तो आपकी भक्ती बहुत ही जल्दी पर पक हो जाएगी और आपको ऐसी आनंद की आनभूती होने लगेगी जिसके बारे में बाणी बता नहीं सकती है जिसमें आप स्वेम ही बता पाएंगे कि मुझे क्या अनभव हो रहा है और प्रेमी सज्जनों आपको मैं ये भी बताना चाहता हूं कि जैसे ही इस तरह का आप जो ना भाव अपने मन में ले आएंगे तो आपके बिगड खतम हो जाएगा आपके पास गरीवी है तो अमीरी अपने आप हो जाएगी तो प्रेमी सज्जनों आप सरफ इस्तरह की सेवा करें जो किसी को जल्दी से दिखाई भी ना दे और सेवा भी होती रहा तो प्रेमी सज्जनों आज के लिए अधिना है जैस की आरा